कि नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का अंकेट इंस पाइस इंडिया पर मैं हूं अंकेट अवस्थी रिसेंट डेज में जब जब एक ख़बर आई कि अमेरिका ने किसी को अपनी चितावनी दी या अमेरिका ने अपने सिटीजन्स को कोई अडवाइजरी जी तो उसका मतलब क्या निकला वो मैं आज के सेशन से शुरुआत में बता रहा हूं क्योंकि आज का सेशन यह है कि अमे से पहले एडवाइजरी जारी होती है उसके बाद क्या होता है उसके बाद अटैक होता है फिर क्या क्या किया जाता है वो प्रकरिया आपने देखी है आप मैंसे बहुत से लोगों ने अफगानिस्तान देखा रशिया यूकरेन देखा गाजा इसराइल देखा और अब आप इसराइल और इरान देखने वाले हैं मैं आपको कुछ याद दिला रहा हूँ एक बार के लिए इस खबर को तारीख के साथ देखिए अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने अफगानिस्तान में रह रहे अमेरिकियों से कहा कि तुरंत प्रभाव से अफगानिस्तान छोड़ दें एक बार के लिए बस नजरें आप तारीखों पर डालें साथ अगस्त दो हजार इकीस की खबर दिख रही है स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ अमेरिका अर्जे सिटिजन्स टु लीव अफगानिस्तान साथ अगस्त दो हजार इकीस को वार्निंग आती है और पंदरा अगस्त के दिन अफगानिस्तान में तालिबान पूरी तरह अफगानिस्तान पर कबजा कर लेता है यानि कि तालिबान टेक ओवर अफगानिस्तान यह सुर्ख ही आपके सामने 18 अगस्त की भले ही हो लेकिन ये 15 अगस्त 2021 को हुआ यानि कि 7 अगस्त मात्र आठ दिन पहले अमेरिका अपने लोगों को भागने की कहता है कि भाग लो कुछ होने जा रहा है और हुआ क्या अफगानिस्तान में तालिबान का कब जाओ गया एक न्यूस दूसरे न्यूस देख कि निकल लो कुछ होने वाला है और उसी के तुरंद बाद अब ख़बर देखते हैं मातर एक महिने के भीतर 24 फरवरी 2022 को रशिया इनवेड्स यूक्रेन ऑन मल्टिपल फ्रेंट इन ब्रूटल एक्ट ऑफ वार ये आप खबर देख लेते हैं मैं केवल आपको ये बताने की बात कर रहा हूं कि अमेरिका अपनी खुफिया एजेंसी CIE के माध्यम से सबसे पहले ये खबर जुटा लेता है कि अब हमला होने ही वाला है और वो हमला होने का सबसे पहला प्रमान ये है ये एडवाईजरी जारी करके अपने लोगों को कहता है निकल लो या मत जाओ Diplomates in Israel amid fear of Iran attack. US ने अपने Diplomates से कहा है कि इसराइल की यात्रा ना करे क्योंकि एरान हमला कर सकता है अगर आप इन सभी चीजों का कोई सार निकालते हैं तो हैडलाइन यही है कि इसराइल की यात्रा ना करे अमेरिका ने अपने Diplomates को पूरी तरह चेतावनी दे दी है रमजान मचा हुआ है उसकी पूरी कहानी है और हमने उस पूरी कहानी को विस्तार से आपको कैई सेशन में बताया है फिर चाहे 4 अपरेल का पहला सेशन हो जिसमें हमने कहा था कि 48 घंटे में युद्ध होगा लेकिन नहीं हुआ नहीं हुआ उसके पीछे रमजान का चलना बताया गया जैसे ही 11 तारीक को एद मनाई गई है उसके बाद CIA का हाई अलर्ट है कि 24 आर से 48 घंटे का जो गटना करम है यह जो बीच में नहीं हुआ था तब यह माना गया था कि वो रमजान का आखरी शुकरवार था उस दिन ऐसा हमला हो सकता था अब नहीं हुआ है तो एद अमेरिका ही नहीं अमेरिका के पिछ लगू फ्रांस ने अपने फ्रेंच सिटीजंस से कहा है इरान मत जाईएगा लेबनान मत जाईए इसराइल मत जाईए फैलस्टाइन मत जाईए फ्रांस अर्जेज नोट टू ट्रेवल एरान लेबनान इसराइल पैलस्टाइन टेरिट और जब ये सुर्खी निकल का राती है इसी बीच में अमेरिका ततकाल प्रभाव से अपने विदेश मंत्री को एक्टिवेट करता है कि सौधी अरब से बात करो, एरान से बात करो, सौधी अरब से बात करो, चाइना से बात करो, टर्की से बात करो कि वो एरान को रोके, कि वो इसराइल पर हमला ना करें नहीं तो घातक परिणाम होंगे इरान के उपर दवाब डालने के लिए सौधी, चायना और टर्की से कहा जा रहा है कि वो इरान को समझाएं कि वो किसी भी प्रकार की गलती ना कर दे इसराइल पर हमला ना कर दे और तो और इंट्रेस्टिंग बात ये है कि पिछले च्छे महिने में Biden जा चुके हैं इसराइल, Blinken जा चुके हैं इसराइल लेकिन SENTCOM जो की उनकी Central Command है, SENA की जो Command है उसके Chief हाल ही में इसराइल पहुँच करके Israeli Defense Forces को बता रहे हैं कि हमले की इस्तिती में आपको क्या करना है ऐसी इस्तिती में ये सारी सुर्खिया आती हैं तो क्या भारत का विदेश मंत्राले कुछ कहता है उन लेबर्स के लिए जो हाल ही में भारत की तरफ से इसराइल पहुंची है जी हाँ भारत सरकार ने भी अपनी तरफ से एडवाईजरी जारी कर दी है कहा है कोई भी बाहर ना निकले मतलब कुछ तो है जिसके चलते पूरा Middle East बहुत जादा हीटेड हो चुका है आप से गुजारिश है कि इसी heat of moment में आप अपने चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आपके साथ साजा करता चला जाओंगा कुछ जरूरी सूचनाएं देने के लिए हैं मेरे पास पहली सूचना ये है कि राम नवमी के शुब अवसर पर नतराज बैच के अंदर admissions open किये जा रहे हैं और ये RAS का foundation बैच है जो नवरात्री के अवसर पर आप लोगों के लिए 15,000 के इस्थान पर 75,000 रुपए में open किया गया है इस बैच की शुरूआत में ही मैं आप लोगों की ethics की classes शुरू करने जा रहा हूँ ethics के साथ साथ यहां economy, science and technology, history, hindi, environment, geography, even polity भी मेरे द्वारा ही आप लोगों को यहां पर पढ़ाई जाएगी जिन्हें भी admissions लेने हैं link comment box में pin कर दिया है अपनी पार्शाला application का अपने admissions बुक कर लें क्योंकि इस राम नौमी से 17 अप्रेल से आप लोगों के लिए classes शुरू हो रही है ethics की मेरी तरफ से और यहां पर same day ही आपको classes मिलेंगी science and technology, history, economy and geography 4-5 classes per day live आपको मिलने जा रही हैं जल्दी से अपने आपकी seat reserve कर लीजिए foundation के लिए कमर कस लीजिए और हाँ यदि आप अपने घर पर हमारे handwritten notes 4 subject history, geography, quality, economy के मगाना चाते हैं जो कि मेरे अपने handwritten notes हैं जिसमें पूरा content आप लोगों के लिए तयार किया गया है चेक किताबों में अगर आप उन्हें मंगाना चाते हैं तो अपनी पार्चाला application से इन्हें order कर सकते हैं 3000 से अधिक pages हैं मात्र 1,999 में आपके घर पर including courier charges डिलीवर किये जा रहे हैं इसके अलावा हमारे कुछ और YouTube channels भी हैं जिन्हें आप subscribe कर सकते हैं साथियों जैसा मैंने आप लोगों को आज से 7 दिन पहले 48 घंटे की बात कही थी उस समय भी Friday था आज भी Friday है वो Friday रमजान का आखरी Friday था और उस समय ये कहा गया था कि इसके बाद में इसराइल के उपर इरान हमला करेगा लेकिन वो हमला नहीं हुआ CIA की वो नसीछत खाली निकल गई ऐसा हुआ क्यूँ था? हुआ इसलिए था क्योंकि 1 अपरेल के दिन इसराइल के द्वारा एरानी कोंसुलेट पर सीरिया में हमला किया गया था चुकि किसी भी Consulate पर या फिर Embassy पर किसी देश के द्वारा किया गया हमला उस देश पर हमला माना जाता है तो इरान ने इसे अपने आप पर हमला माना और इसी के Retaliation में इरान ने इसराइल को धमका दिया कि इसका बदला लिया जाएगा और साथ में इरान ने अमेरिका से कहा कि इस पूरे मुद्दे में आप अलग रहिएगा अदर्वाइस ये हमला आपके लिए भी घातक हो सकता है लेकिन इसराइल ने इरान को धमकाते हुए पैरलल टाइम पर ये कहा कि यदि किसी ने भी ये गुस्ताखी की कि वो हम पर हमला प्लान करते हैं तो हम उसका करारा जवाब देंगे लेकिन इसी बीच में पता चलता है कि बाइडन जो की अपने चुनाओ में लगे हुए हैं वो नेतन्याहू को समझाते हुए पाए गए कि भीया तुम पहले ही गाजा में बहुत कहर मचा चुके हो अब इरान के साथ वार नेतन्याहू हैं कि वो रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं इसी के चलते रमजान के होने के अवसर पर खैमने बाहर निकल कर आते हैं 10 अप्रेल के दिन खैमने सुप्रीम लीडर ऑफ इरान बहार आते हैं और अपने द्वारा मैसेज करते हैं दुनिया को कहते हैं कि हमारे Iranian consulate पर Syria के अंदर और इसे हम लोग Iranian soil पर हमला consider करते हैं यह malicious regime has made a wrong move इन्होंने गलत कदम उठाया it should be punished and it will be punished इस तरह की जो खबर आती है Iranian supreme leader के द्वारा खैमनेई के द्वारा इससे पूरे की पूरे western world के अंदर तहल का मच जाता है कि खैमनेई जो कि Iran के supreme leader है धार्मिक नेता है और उनके द्वारा ये बयान दिया जाना कि उनको punishment दिया जाना चाहिए और punishment दिया जाएगा ये अपने आप में पूरी दुनिया के अंदर एक बहुती बड़ा message consider किया जाता है और ऐसी इस्थती में खैमनेई सभी मुस्लिम देशों को आवाहन करते हैं कि वो सब लोग एक साथ आए और आकर के इस जियोनिस्ट रिजीम को यानि इसराइल को उखार फैकने में उनकी मदद करें इस प्रकार की जब खबरें आती हैं तो इसराइली पीम भी कहते हैं कि अगर हम पर किसी ने हमला किया तो इसका करारा जवाब मिलेगा और उस करारे जवाब में इन्होंने strategy भी जारी कर दी कि ये कैसा जवाब देंगे और बहुत सारे इसराइल को cover करने वाले national media houses ने cover किया कि अब world war 3 world war 2 की तरह नहीं होगा उससे भी आगे होगा क्योंकि इरान के द्वारा nuclear weapon तयार किये जा रहे हैं तयार हुए नहीं है बस ये फर्क है इसराइल द्वारा missile चला करके इरान के अंदर वो capacities जहां पर nuclear weapon तयार किये जा रहे हैं जैसे आराक, फौर्दो, नातांज, इफ्तासान और बुशहर इन सभी इस्थानों पर इसराइल द्वारा हमले किये जाएंगे और उन्हीं जगह पर हुए हमलों से इरान वहीं पर खंडर बन जाएगा, वापस से stone age में पहुँच जाएगा, बरबाद हो जाएगा क्योंकि इसराइल अपनी targeted missile से इरान के अंदर उन्हीं इलाकों को target कर देगा, जिन्हें इसराइल के खिलाफ इरान ने develop किया हुआ है इसी के चलते इसराइली मंत्री के द्वारा, जो foreign affairs minister है, इनका बयान आता है कि if Iran attack from its territory, इसराइल will react and attack in Iran, हम लोग इरान में जाकर हमला करेंगे, यानि कि ये move खतरनाक होगा इस बीच में भाशनबाजी चली रही थी, ये खबरे 10 अपरेल के दिन की निकल के आई ही थी, कि 11 अपरेल के दिन एक news media में viral होने लगती है और उस news के अंदर दिखाया जाता है, कि Iranian defense ministry है, उसने सभी flights को रोक दिया है, फ्लाइट को रोक दिया है, मतलब है कि airspace को no flight zone declare कर दिया है यानि sky के अंदर कोई भी flight चाहे वो national हो या international हो नहीं उड़ेगी ये महर news agency पर जैसे ही news flash होती है, तुरंत इस news को delete कर दिया जाता है, लेकिन times of Israel इस news को चाप लेता है उसको पकड़ लेता है और कहता है कि एरान ने अपनी news agency के एक tweet को delete कर वाया है जिसमें उन्होंने अपने airspace को जो तहरान में है उसे पूरी तरह से बंद कर दिया है यानि कि एरान में अब कोई भी विमान अगर घुसा तो उसे पूरी तरह हवा में मार दिया जाएगा एरान कल की रात पूरी तरह तैयारी कर चुका था कि जैसे ही कोई उनके छेतर में आएगा उन्हें मार दिया जाएगा इसके चलते इरान बहार आता है और वो कहता है कि हम लोग केवल military drill कर रहे हैं कि अगर ऐसी इस्तिती बनती है तो हमें उससे कैसे निपटना है इसको देखते हुए यॉरॉप की सबसे प्रसिद एरलाइन्स लुफ्तान्जा एरलाइन्स जो जर्मनी द्वारा operate की जाती है उसने 11 तारीख को अपनी flights इरान जाने वाली flights तहरान जाने वाली flights रोक दी कि सहाब हम नहीं आएंगे पता चले हवा में ही मार दिये गए लेकिन इसी बीच में जर्मनी की विदेश मंत्री द्वारा तहरान यानी इरान की राजधानी में मंत्रियों से बात की जाती है और कहा जाता है कि अगर आप चाहें तो हम अपनी flights जारी रख सकते हैं उनके द्वारा हामी भरने पर लुफ्तान्जा फिर से अपनी flights को चलान शुरू कर दिया लेकिन इसी बीच में रश्या जर्मनी और यूके निकल कर आते हैं और समझाने लगते हैं इरान को कि भाया कम से कम इस युद्ध में आगे मत बढ़ो मामला बहुत बिगर सकता है क्योंकि आप समझे इस समय पूरा Middle East आग के गोले पर बैठा हुआ है बार जिसने अभी तक कोई भी वार डाइरेक्ट नहीं लड़ी है हर वार वो प्रोक्सी लड़ रहा है अगर ये मामला निकल कर आता है Middle East बुरी तरह प्रभावित हो जाएगा और ऐसी इस्तिती में यहां मामला केवल इतने पर ही नहीं रुकेगा अमेरिका डाइरेक्टली इस यह वार के अंदर इन्वाल्व हो जाएगा ऐसी इस्तिती में एक important news निकल कर आती है कि अमेरिका इसको देखते हुए आज सौदी अरब चाइना और टर्की जिनकी बात इरान मान सकता है उन्हें समझाता है और कहता है कि आप समझाइए इरान क इसराइल पर हमला ना करें क्योंकि अगर इसराइल पर हमला हुआ तो इसके quote unquote meaning ये निकले जाएंगे कि ये हमला अमेरिका पर है और अमेरिका पर हुआ हमला फिर अमेरिका बरदाश्त नहीं करेगा प्यार से नहीं तो members कार के समझाईए लेकिन समझाइए इस बीच में नि की request को ignore कर दिया कि एरान पर अगर कोई हमला हुआ तो वो जेल जरूर लेगा लेकिन वो इसराइल से बदला जरूर लेगा वर्ड politics में जो घटना है इस समय घटित हो रही है पलपल में घटना करम बदल रहे हैं इतने सारे देश involved हैं कि किसी भी देश पर रुक कर दो मिनिट से जादा बोल दिया जाए तो न्यूस गंटे वर से बड़ी हो सकती है इसलिए ये न्यूस बहुत तेजी से मैं निकालते हुए लेकर चल रहा हूँ चाइना ने साफ साथ इगनोर मारते हुए अमेरिका से कहा कि नहीं गलत इसराइल ने किया जिसने इरान पर हमला किया अब वो बदला जरूर लेगा अब देखने वाली बात ये है कि यूके जैसे देश जो अमेरिका के पिछलगव हैं वो क्या कहते हैं तो यहाँ पर देखिए डैविड कैमरून जो इस समय सब्सक्राइब बिटेन के उनके द्वारा लिखा जाता है कि मैंने इरान के विदेश मंतरी से बात की है ने कहा है कि अगर आप नहीं हटे इस कंफिलिक्ट से दूर नहीं हटे तो इसके बहुत बुरे खथरनाक करिणाम हो सकتे हैं मैं इस बात से पूरी तरह मतलब मैं कंसर्ण हूँ इस विशय पर कि अगर आपने वाइलेंस की तरफ पैर रखा तो ये बहुत घातक हो सकता है अब इरान को समझाया जा रहा है कि आप गलती से इसराइल पर हमला मत कर देना इसी बीच में US की Embassy जो इसराइल में है वहाँ अमेरिका द्वारा अपने नागरिकों को मैसेज दिया जाता है कि कोई भी अपने छेतर से बाहर ना निकले परिवार जन वापस लौट जाएं क्योंकि किसी भी समय इसराइल इरान पर हमला कर सकता है इरान इसराइल पर हमला कर सकता है नियु यॉर्क टाइम्स की ख़बर की बात माने तो अमेरिका के सेंट्रल कमांड के जरनल माइकल कुरिला इसराइल पहुंच चुके हैं और वो यहाँ पहुच कर इसराइल को खतरे की परिस्थिती से निपटने की ट्रेनिंग दे रहे है यहां के रक्षा मंत्री यॉव गैलेंट और इसराइल डिफेंस फोर्स के अधिकारियों से वो मुलाकात कर रहे हैं और उन्हें समझा रहे हैं कि अगर इरान का पर हमला होता है तो रिटेलियेटरी एक्शन क्या होगा वहीं फ्रांस के द्वारा अपने सिटीजंस से कहा ग और रिटर्न ओफ फैमेलीज ओफ डिप्लोमेटिक एजेंट्स फ्रॉम तेहरान में जो टिप्लोमेट्स की फैमेलीज हैं वो भी लॉट लें क्योंकि इस्थितियां बिगड़ रही हैं इसी चलते आज की अपडेटेड ख़बर ये है कि अगले 24 से 48 घंटे में इसराइल के उपर हमला कर सकता है इरान ये 48 घंटे लास्ट टाइम फ्राइडे को लगाए गए थे जो कि रमजान का आखरी फ्राइडे था अब रमजान पूरा हो चुका है इद निकल चुकी है इरान इसके बाद में हमला कर सकता है ये फिलहाल के लिए अपडेटेड ख़बर बनकर त इसी को ध्यान में रखते हुए सब जगे ये कवर किया जा रहा है कि वाल स्ट्रीट जर्नल में चप चुका है कि कोई भी समय हमला हो सकता है ऐसी इस्तिती में डू नॉट गो टू इरान इजराइल और यही चीज हर जगे की सुर्खी बनी हुई है खेर चलिए इंडिया का ह जान लेते हैं इंडिया ने भी लगे में लगा ट्रेवल एडवैजरी जारी कर दी और उसने कहा इन व्यू आफ प्रिवेलिंग सिचुवेशन इन दी रीजन और इंडियान आर एडवाइजड नॉट टू टू इरान एजराइल तिल फर्दर नॉटिस अगले नॉटिस तक इरान और इजराइल की यात्रा ना करें और जो लोग वर्तमान में इरान या इजराइल में रह रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो एम्बेसी के डा इरेक्ट संपर्क में रहें और उनसे कहा जा रहा है कि वो जतना ज़्यादा हो सके Number 10 सुरी के अपनी सिक्यौरिटी को कि चिंता इन लोगों को लेकर के है क्योंकि इसराइल के द्वारा एक पूरी तरह से रोजगार का ड्राइव चला करके भारत से श्रमिकों को वहां ले जाया गया है क्योंकि गाजा पट्टी पर हमले के बाद से गाजा के लेबर वेस्ट बैंक से निकल करके गाजा पट्टी स कि इसराइल ने अपने लोगों को एक notice दिया है और कहा है जैसे ही सायरन बजे की हमला हो चुका है उस समय तुरंत जमीन पर लेट जाएं खुले इस्थान पर निकल आएं जमीन पर लेट जाएं और अपने आप को अपने हातों से सरी सिर को पूरी तरह प्रोटेक्ट कर लें और जमीन पर कम से कम दस मिनिट तक ही लेटे रहें कुछ इस प्रकार से पोज बनाकर सायरन बजने पर जमीन पर लेट कर अपने आपकी सुरक्षा सुनिश्चित करें और इसी बीच में इरान अब्जरवर ने अब हम इस खबर की पुष्टी नहीं कर रहे हैं अभी से दो जमीन का उपयोग इरान पर हमला करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए अर्थात जो अमेरिका के बेसे कुवैत में बने हुए हैं कतर में बने हुए हैं वहां से अमेरिका निकल कर इरान पर हमला करने का प्लान ना करें मैंने पहले भी आपको बताया है अमेरिका के बहुत सारे bases Middle East में बने हुए हैं जिनमेंसे प्रमुक कतर और कुवेत हैं और उन्होंने साफ कह दिया है कि उनकी जमीन का उपयोग नहीं होना चाहिए जब इरान पर हमला करने की बात हो इस्थितियां बड़ी tense हैं और हम ये उमीद करते हैं कि आने वाले समय में इस्थितियां सामान्य करने में किसी ना किसी की भूमी का निकल कर आए वर्तमान में लगता तो नहीं है कि ये किसी तरह से कम होगा हम हर दिन इस इंतजार में हैं कि कोई ना कोई बीच में निकले और UN अपनी प्रासंगिकता सिद्ध करे और कहे कि हमने सब कुछ रुकवा दिया है लेकिन देखते हैं क्या होता है बाकी updated रहने के लिए चैनल को subscribe कर लें एक बटन दिया हुआ है उसे click कर दे so that आपको जिस भी प्रकार का update भविश्य में आएगा वो मिल जाएगा हमारे regular viewers में से around 60% viewers ऐसे हैं जिन्होंने हमारे चैनल को subscribe किया हुआ है उन्हें automatic update पहुँच जाते हैं जिसका कोई charge नहीं है आप जाकर subscribe कर सकते हैं और जो पढ़ने वाले विध्यारती या उनके परिवार जन घर के अंदर पढ़ने वाले लोग हैं उन्हें inform कर दें कि इस हमारा नतराज बैच में admission open हो रहा है 15-15,000 का जो बैच है हमारा नवरात्री ओफर में 75-100 रुपे में उपलब्द कराया जा रहा है इस बैच के day 1 पर ही मेरी classes ethics की उपलब्द होंगी साथ ही साथ यहां पर अन्य जो मेरे साथ faculty members हैं वो आपके लिए अलग-अलग subjects class लेकर आ उपलब्द होगा उसे आप download कर सकते हैं और classes को live ना देख पाने की इस्तिती में recorded भी साल भर तक के लिए देख पाएंगे इस प्रकार की सुविधाएं उपलब्द होंगी और हाँ यदि आप हमारा handwritten material अपने घर पर मगाना चाहते हैं तो मातर 1199 में history, geography, polity, economy, Hindi medium as well as English medium में भी सेम इसी प्रकार का model उपलब्द है, मातर 1199 में including courier charges मेरे handwritten notes 3000 pages के आपके घर पर courier किये जा रहे हैं, आप उन्हें order कर सकते हैं अपने पार्शाला application से, बाकी हमारे जो अन्य योट्यूब channels हैं आप उन्हें भी exam point of view से select करें, फिलाल के लिए इता ही अपना खयाल रखे बहुत बहुत धन्यवाद